जब भी हम किसी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि उसका Cut off कैसा जा रहा है। हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या Cut off को देखना आपकी सही स्ट्रेटजी हो सकती है या फिर इससे आप भ्रमित भी हो सकते हैं। पूरे फैक्ट के साथ हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। तो अगर हम जैसे बात करें IBPS RRB exam की, RRB PO का एग्ज़ाम होने वाला है, Clerk का एग्ज़ाम होने वाला है, तो ज़्यादातर बच्चे सोच रहे हैं कि पिछले साल का Cut off क्या क्या है देख लिया जाए, क्योंकि यहाँ पे जो Cut off है वो स्टेट वाइज रहेगा, तो आप सब लोग अपने स्टेट्स के ही Cut off देखेंगे। यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे किसी एक किसी स्टेट को लेकर के, जिसके ऊपर हम इस पूरी चर्चा को करेंगे। सबसे पहली बात, जो Cut off होता है किसी भी एग्ज़ाम का, क्या वो सिर्फ एग्ज़ाम के पैटर्न या क्या एग्ज़ाम कठिन आ रहा है आसान आ रहा है इसी के ऊपर डिपेंडेंट होता है? तो ऐसा नहीं है। किसी भी एग्ज़ाम का जो Cut off है वो कई सारे फैक्टर्स पे आधारित होता है, जिसमें से एक फैक्टर है कि उस साल एग्ज़ाम का लेवल क्या था, मतलब प्रीलिम्स में आपको क्या-क्या चैलेंजेस दिए गए या फिर बहुत ही आसानी से आपको एग्ज़ाम देने को मिला, आसान आसान क्वेश्चन आए थे। दूसरा जो फैक्टर होता है वो होता है, अगर हम आरआरबी के एग्ज़ाम की बात करें कि आप किस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं, वहाँ पे कितनी वैकेंसीज हैं, तो वैकेंसी जितनी कम होंगी Cut off आपका उतना ही हाई रहेगा, वैकेंसीज जितनी ज़्यादा होंगी Cut off उतना ही नीचे रहेगा। क्यों? क्योंकि फिर नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स ज़्यादा लिए जाएंगे, क्योंकि चार गुना संख्या में स्टूडेंट्स आपके लिए जाते हैं। तो ऐसे में सिर्फ एग्ज़ाम का पैटर्न या एग्ज़ाम का लेवल देख करके ही आप नहीं चल सकते, इन दोनों फैक्टर्स को भी आपको साथ में लेकर के चलना होता है। तो अगर हम एक एग्ज़ाम के सिनेरियो की चर्चा करें IBPS RRB PO, अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात करूं जिसमें पिछले साल वैकेंसीज ठीक ठाक थी, इस साल भी ठीक ठाक हैं, लगभग आपकी वैकेंसीज ठीक ठाक निकलती हैं। तो पिछले साल का Cut off इसका कितना था? 62.75, one of the highest cut off जो कि सारे स्टेट्स को मिला करके देखा जाए तो। तो 62.75 Cut off था यूपी का 2022 में। अगर हम बात करें 2021 में Cut off कितना था तो वो था 54.5। अगर हम बात करें 2020 में Cut off कितना था तो वो था 47 नंबर, और 2019 का Cut off था 58.75, उससे पहले का Cut off 50 नंबर के आसपास। तो आप देख रहे हैं कि Cut off ऐसा नहीं कि एक ट्रेंड ले रहा है कि आप अगर पिछले तीन साल का देखें कि अच्छा ट्रेंड चल रहा है क्या, ये ऊपर जा रहा है, तो इस साल का Cut off क्या पूरा का पूरा 80 नंबर से ही होगा? नहीं। Cut off आप देख रहे हैं कि 2019 में 58.75 था, अगले साल वो Cut off काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हुआ 47 नंबर, फिर वो थोड़ा सा बढ़ता है 54, फिर 62.75। तो सिर्फ Cut off के भरोसे चलना कि अच्छा पिछले साल Cut off इतना था, ये तो मैं एक स्टेट की बात कर रहा हूँ, हो सकता है आपके स्टेट में सिनेरियोज थोड़ा उल्टे रहे हों, क्योंकि Cut off ऐसा नहीं कि यूपी में जिस साल Cut off ड्रॉप हुआ है उस साल हर एक स्टेट में Cut off ड्रॉप हुआ हो और उतना ही ड्रॉप हुआ हो जितना यूपी में हुआ, ऐसा जरूरी नहीं। तो आपको समझना ये है कि Cut off के अनुसार अगर आप पढ़ाई करेंगे तो दिक्कत में फंसेंगे ही फंसेंगे। आपको देखना क्या होगा, आप जिस भी स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं आपको ये देखना होगा वहाँ पे वैकेंसीज कितनी हैं।
पिछले साल कितनी थी, उसके ऊपर Cut off क्या था। लेट से मान लीजिए आपके स्टेट में पिछले साल वैकेंसीज थी 500, 500 वैकेंसीज ऑल टोटल हम लेकर के चल रहे हैं, और Cut off ये जो मैं अभी बात कर रहा हूँ Cut off की, जनरल का Cut off मैं लेकर के चल रहा हूँ, वो Cut off आपका कितना था, लेट से 58 नंबर। इस साल वैकेंसीज की संख्या कितनी है, 400 या 350 ऐसे। तो आप ये उम्मीद करें कि इस बार का जो Cut off होगा वो पिछले साल की तुलना में कम होगा, तो पॉसिबल है ये भी। कैसे? एग्ज़ाम का लेवल कठिन आ जाए, कुछ चुनौतियाँ आ जाए। जैसे आपको याद होगा एक साल जो हमारा 2020 का साल था जिसमें स्क्रोलिंग वाली समस्या उत्पन्न हुई थी, तो सबके नंबर डाउन हुए थे। ऐसी कोई समस्या आ जाए तो Cut off नीचे आएगा। अगर लेवल एग्ज़ाम का वही रहा तो इस बार Cut off फिर कम होगा कि ज़्यादा होगा? ज़्यादा ही होगा। क्यों? वैकेंसीज कम हो गई हैं। तो इस सिनेरियो को या इस एनालिसिस को लेकर के पूरी तरीके से, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एकदम से देखिए नहीं, पूरी तरीके से इसी के ऊपर डिपेंडेंट होकर के पढ़ाई करना, या फिर ये सोचिएगा अच्छा मेरे स्टेट में जो Cut off था पिछले साल तो केवल 50 नंबर ही था, तो 80 में से केवल 50 क्वेश्चन मेरे को करने, इस बार भी मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। मैं इस माइंडसेट की बात करूँ, ये नहीं अपनाना है। आपको हमेशा अपना 100% देना है। अगर 80 क्वेश्चन करने आप बैठे हैं तो आप प्रयास करिए कि मैक्सिमम जितना कर सकें आप वो कर पाएँ। मतलब कि आपको कम से कम 60 या उससे ऊपर के नंबर के क्वेश्चंस तो करने ही करने हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस तो गलत होंगे ही होंगे एग्जाम में। ऐसा नहीं 100% एक्यूरेसी हो जाए, फिर भी आप सेफ जोन में रहें, आपको मेंस के लिए बुलाया जाए। I hope आपको मेरी ये बात समझ में आएगी, किस कॉन्टेक्स्ट में मैंने बात कही है वो भी समझ में आई होगी। तो आपके क्या विचार हैं Cut off को लेकर के और आपकी तैयारी कैसे है, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आपके मन में भी इस तरह का कोई सवाल है प्रिपरेशन से रिलेटेड तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलता हूं आप सभी से अगले वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, सभी लोगों को बाय।